आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न हमें दिया हुआ है कि एक स्वरित्र की आवृत्ति 512 हर्ट्ज है। यदि इसे दूसरे स्वरित्र के साथ बजाने पर, जहाँ विस्पंद दो विस्पंद प्रति सेकंड हमें सुनाई देते हैं, दूसरे स्वरित्र की भुजा पर यदि मोम लगा दिया जाए, तब इसे पहले स्वरित्र के साथ फिर से यदि बजाया जाता है तो प्रति सेकंड चार विस्पंद सुनाई देते हैं। दूसरे स्वरित्र की आवृत्ति क्या है, इसकी गणना हमें इस प्रश्न में करनी है, जहाँ पहले हम देखें एक स्वरित्र, पहले स्वरित्र की आवृत्ति, पहले स्वरित्र के लिए उसकी आवृत्ति को हम किस प्रकार लिखेंगे, आवृत्ति को n से प्रदर्शित करते हैं, पहले के लिए है इसे, इसलिए n1। इसका मान दिया है 512 हर्ट्ज। इसी तरह दूसरे आवृत्ति के साथ दूसरा आवृत्ति, दूसरे स्वरित्र की जो आवृत्ति है उसे हम n2 से प्रेषित करते हैं, चूंकि उसका मान हमें नहीं पता इसलिए हम n2 ही रखेंगे। n2 के मान कम है कि अधिक है दूसरे स्वरित्र की आवृत्ति उसके अनुसार यदि हम विस्पंद देखना चाहें, विस्पंद की संख्या प्रति सेकंड, विस्पंद की संख्या, तब इसकी संभावनाएं दो प्रकार से होंगी। जैसे x से प्रेषित करते हैं, इसका मान n1 ऋण n2 होगा जब n1 की आवृत्ति अधिक हो, इसका मान दो पाँच सौ बारह ऋण n2 से व्यक्त होगा। समीकरण एक दे सकते हैं चाहे तो। इसी तरह दूसरी संभावना यह होगी कि विस्पंद की संख्या x बराबर n2 ऋण n1। अब इस स्थिति पर n2 का मान या n2 की आवृत्ति या दूसरे स्वरित्र की आवृत्ति अधिक होगी, तब इसका मान दो बराबर n2 ऋण 512 हर्ट्ज। अब यह इसे भी हम दूसरा समीकरण दे सकते हैं। चूंकि अब हमें दूसरी स्थिति दी गई है कि दूसरे स्वरित्र की भुजा पर यदि मोम लगा दिया जाए, हम जानते हैं कि यदि दूसरा स्वरित्र है, दूसरा स्वरित्र उसकी आवृत्ति हम मान के चले थे आवृत्ति n2 है। अब यदि उस पर मोम लगा दिया जाता है, मोम लगाने पर आवृत्ति जो है घट जाती है। आवृत्ति अब घट करके n2 डैश हो गई है, जिसका मान पहले की आवृत्ति से कम है n2 से। अब यह कहा गया है कि अब यदि विस्पंद बजाय या उनको एक साथ बजाया जाता है तो विस्पंद की संख्या चार अर्थात बढ़ी हुई प्रतीत होती है। विस्पंद हम देखें दूसरी स्थिति पर, विस्पंद इसे चार मालूम हुआ हुआ है और यहाँ पर इसकी भी दो संभावनाएं एन टू डैश ऋण एन वन, क्योंकि पहले स्वरित्र की आवृत्ति नहीं बदली है, और दूसरी संभावना एन वन ऋण एन टू डैश। ये दो प्रकार की स्थितियां आ गई। अब हम किस प्रकार इसे चेक करें, अब हम देखते हैं कि पहले समीकरण समीकरण इसे एक से, इसे समीकरण दो से। दो स्थितियाँ हमारे पास हैं। बोला गया है कि विस्पंद की संख्या बढ़ जाती है। अब हम देखें, चूँकि मोम लगा दिया जाता है N2 का मान कम होता है। N2 डैश यदि कम होगा, तब हम पहली, पहले समीकरण में देखेंगे 512 ऋण N2 में। N2 का मान यदि कम होता है N2 के मान कम होने से इस पूरे स्थिति पर इसका मान बढ़ेगा, अर्थात विस्पंद जो दो है वह अब बढ़ जाएगा। कोई भी संख्या होगी आगे, कोई भी संख्या हो सकती है जो बढ़ी हुई संख्या होगी, अर्थात विस्पंद यहाँ पर बढ़ रहा है। समीकरण दो से इसी चीज को देखें, तब N2 ऋण 512 में N2 के मान को यदि हम घटा देते हैं, N2 के मान के को घटा देने से इस पूरा, इस पूरे विस्पंद की संख्या का मान भी घटता है, अर्थात दो का मान अब घट करके कुछ और या उससे कम रह जाएगा, इतना तो है। जब प्रश्न में यह कहा गया है कि विस्पंद की संख्या यदि बढ़ जा रही है, अर्थात चार हो जा रहा है, विस्पंद बढ़ने की संख्या कहाँ पर होगी? समीकरण एक से यदि देखें तो अर्थात यह समीकरण एक को संतुष्ट करेगा। अब समीकरण एक से ही देखते हैं हम, जो बोला है विस्पंद की संख्या दो है, यहाँ पर 512 ऋण N2। अब N2 का मान यदि हमें निकालना है तो N2 कितना होगा? यहाँ पर N2 लेंगे तो 512 ऋण दो, अर्थात N2 का मान यहाँ पे 510 हर्ट्ज आएगा। यही इस प्रश्न में पूछा गया था, चूंकि विस्पंद की संख्या बढ़ जाती है तब हमारे लिए यह उत्तर 510 हर्ट्ज रहने वाला है। यही प्रश्न में पूछा गया था। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।